हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? A very good evening to each and every person who are watching this video. तो आज का एक ऐसा प्रॉब्लम है, बेसिकली ये सबके पास होती है बट कोई डिस्कशन नहीं करता है। So I thought of coming up with this point कि इस बारे में बच्चों से एक सीधी बात कर लेते, ठीक है। A very good evening to all of you. First of all please let me know that voice is clear and video is clear. तो हम लोग जाएंगे और डिस्कशन करेंगे। देखो, ये आज का जो सबसे पहला इंपॉर्टेंट मुद्दा वो ये है कि क्या आप सेकेंड ईयर COLLEGE में रह के गेट प्रिपेयर कर सकते हो या नहीं कर सकते हो, क्या आप थर्ड ईयर में रह के गेट प्रिपेयर कर सकते हो या नहीं कर सकते हो, या either you are in a fourth year. मतलब आपके पास ना ऐसे बहुत सारे सवाल होंगे, वो सारे सवालों का जो है वो सिलसिला हम देखेंगे और ये बाबा का ज्ञान के सीरीज में मैं आपके साथ रूबरू होऊंगा और ये सारे पॉइंट्स हम डिस्कस करेंगे। मुझे पता है कि आप लोगों को कुछ ना कुछ डाउट रहता है। जब आप COLLEGE में जाते हो तो आपका दिमाग का सिनेरियो एक टोटली डिफरेंट होता है, लेकिन जब आप 7 से 9 वाली क्लास करते हो तो आपका दिमाग एक टोटली डिफरेंट होता है। मतलब जो COLLEGE में एक बच्चा रहता है वो एक दो अलग-अलग दुनिया से जूझता होता है। जब वो COLLEGE में जाता है उसकी एक डिफरेंट इन्वायरमेंट होती है, लेकिन जब वो घर पे बैठ के 7 से 9 जो लेक्चर सुनता है, उसकी डीपीपी सॉल्व करता है और टेस्ट सीरीज के बारे में सोचता है, तो उसकी एक दुनिया एक टोटली डिफरेंट होती है। तो ये क्या ये दोनों दुनिया को एक ही तरह किया जा सकता है? क्या इस चीजों को स्ट्रीमलाइन की जा सकती है? सर मेरा COLLEGE जो है वो बहुत ही दूर है, मुझे 2 घंटे लग जाते हैं COLLEGE पहुंचने में। अगर COLLEGE की टाइमिंग 9 टू 5 है तो ये जितनी भी प्रॉब्लम है कि सर मेरे को सेमेस्टर एग्जामिनेशन मेरा आ रहा है, इस सेमेस्टर एग्जामिनेशन में गेट के साथ में कैसे प्रिपेयर कर सकता हूं, क्या मैं कुछ दिनों के लिए गेट की प्रिपरेशन को बंद कर सकता हूं, ये जितनी भी प्रॉब्लम है आज उन सारी प्रॉब्लम का डिस्कशन हम करेंगे। So let's start with this. See, if I will be talking about this particular thing कि सबसे पहले आपको क्या करना है, you have to start early. See, early point is very very important. देखो आप ना अगर एक पॉइंट मैं बोलूंगा कि देखो गेट ने थर्ड ईयर वालों के लिए ये चीज वैलिड करा दी कि थर्ड ईयर वाले भी गेट का एग्जामिनेशन दे सकते हैं। मतलब GATE is not just all about one organisation, it consisting of many IITs, it consisting of IICs, ठीक है। तो अगर ये बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन से मिलके बना हुआ है और अगर वो थर्ड ईयर वालों को एंटरटेन कर रहा है, अगर वो थर्ड ईयर वालों के लिए ये वैलिडिटी लेके आ रहा है, तो इसका सीधा सा एक ही मतलब हो सकता है कि बेसिकली थर्ड ईयर वाले भी इजीली गेट जो है वो क्रैक कर सकते हैं। अब आपके दिमाग में ये आएगा कि सर थर्ड ईयर में तो मैं COLLEGE में हूं और मुझे बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं जाने में आने में, COLLEGE की लाइब्रेरी में, सर मेरे अटेंडेंस जो है वो कंप्लीट नहीं हो पाते हैं, सर मेरी लैब रिपोर्ट रह जाती है, सर मेरी असाइनमेंट रह जाती है। तो मैं आपको एक सीधा सा इसका आंसर दूंगा, अगर गेट ने थर्ड ईयर में ये अलाउ किया है कि आप जो है थर्ड ईयर वाले बच्चे गेट का एग्जामिनेशन दे सकते हैं, तो इसका सीधा सा एक ही मतलब होता है कि हाँ ये पॉसिबल है। अब आप ये सोच रहे होगे कि जो बाबा है वो इस पे क्या डिस्कशन करेगा, तो मैं आपको एक ही चीज बता देता हूं कि इस पॉइंट पे जो मैं डिस्कशन करने वाला हूं वो ये है कि मैंने जितने पंद्रह सालों में मैंने पढ़ाए हैं उसमें मैंने बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स देखे हैं जो सेकेंड ईयर में होते हैं, थर्ड ईयर में आते हैं और वो आके मुझसे कुछ ना कुछ इनपुट मांगते हैं। तो जो भी मैं उनको इनपुट देता हूं वो जाके उसे इंप्लीमेंट करते हैं। जब वो नेक्स्ट ईयर आते हैं और मुझे बताते हैं कि सर मेरी ए I R rank इतनी आ चुकी है, तो जो भी मैंने उन्हें इनपुट दिया है वही इनपुट मैं आज आपके साथ में शेयर करना चाहूंगा। तो क्या ये पॉसिबल है? सबसे पहले the first thing that we have to do is we have to find it out कि इज इट पॉसिबल कि सेकेंड ईयर में रह के, इज इट पॉसिबल कि थर्ड ईयर में रह के मैं अपना गेट क्लियर कर सकता हूं या नहीं कर सकती हूं। तो इस बारे में हम लोग जाएंगे और एक बहुत ही अच्छा सा डिस्कशन, एक वैल्यू एडिशन वाला जो पॉइंट मैं आपको बताने वाला हूं। देखो, सौ की एक सीधी बात, सिंपल सा सिनारियो मैं आप लोगों को यह बोलने वाला हूं कि भाई COLLEGE की चीजों को COLLEGE में ही रहने दो। ये मेरा एक पहला इनपुट होगा आप लोगों के लिए। सर इसका मतलब क्या होता है कि COLLEGE की चीजों को COLLEGE में ही रहने दो? जैसे सारे पॉइंट्स डिस्कस करेंगे हम लोग, आप बने रहिए। बस मेरा पहला इनपुट ये है कि COLLEGE की चीजों को COLLEGE में रहने दो। सर इसका मतलब क्या होता है? देखो, COLLEGE में अगर आप नाइन टू फाइव रहते हो तो COLLEGE की जितनी भी चीजें हैं, COLLEGE का असाइनमेंट है, try to complete the assignment into the college hours. Sir ये पॉसिबल नहीं है, इसलिए तो मैंने ट्राई बोला आप लोगों को, इसीलिए मैंने आप लोगों को ट्राई बोला कि भाई ट्राई करो। ट्राई, ट्राई करने का मतलब होता है ट्राई टू कंप्लीट। कुछ लोगों के साथ में हो सकता है, कुछ लोगों के साथ में नहीं हो सकता है। लैब रिपोर्ट्स आपकी रहती हैं, try to complete into the college hours. ये मेरा पहला इनपुट है। COLLEGE की चीजों को घर पे मत लेके आओ। लेकिन हमारे साथ इंजीनियरिंग ब्लड के साथ एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम वो ये होती है कि हम चीजों को डिले करना स्टार्ट कर देते हैं। COLLEGE में काम मिला, COLLEGE का असाइनमेंट मिला, हम क्या करते हैं, हम जाते हैं और सोचते हैं कि इसको मैं घर पे कंप्लीट करूंगा, और घर आते ही गेट के एग्जामिनेशन के बारे में सोचने लगते हैं। तो सौ की सीधी बात, COLLEGE का काम COLLEGE तक ही रखो। That is nothing but one of my first input that I can give it to each and every person who are watching this video. जो भी चीजें हैं, लैब रिपोर्ट्स हैं, आपके असाइनमेंट्स हैं, कुछ भी चीजें हैं, COLLEGE का काम COLLEGE पे रखो, वो आपकी एक अलग दुनिया है। सर एक सर मेरे दिमाग में एक सवाल आ रहा है, क्या मैं COLLEGE छोड़ दूं या COLLEGE नहीं जाऊं? नहीं, attendance is also very important. ये आपके इंटरनल मार्क्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, हम उसे मिस नहीं कर सकते। मैं आपको ये नहीं कह रहा हूं कि आपको रोज COLLEGE जाना है, 95% अटेंडेंस रखना है, वो जो अटेंडेंस वाला सिलसिला है वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो the first thing, the first input that I can give it to each and every person, college की चीजों को COLLEGE में ही रखने दो।
अब दूसरा वाला जो पॉइंट है कि आप COLLEGE के टाइम को एफिशिएंटली यूटिलाइज कैसे कर सकते हो, तो COLLEGE के टाइम को एफिशिएंटली यूटिलाइज करने का मैं आपको सेकेंड पॉइंट ये देता हूं, try to take the advantage of college library. देखो हमारे सबके साथ में ये प्रॉब्लम होती है, हमारे बहुत अच्छे दोस्त होते हैं COLLEGE में, जब हम COLLEGE में जाते हैं तो उसमें से ना एक डेढ़ घंटे हमारे पास ऐसे होते हैं कि हम सोचते हैं कि चलो COLLEGE दोस्तों के साथ में स्पेंड कर लो, जो कि एक बहुत अच्छी चीज है और वो आपको करनी चाहिए। बट एक पॉइंट ये आता है कि भाई आपकी जिंदगी में एक और प्लेयर है जिसका नाम है गेट। तो अगर ये मैनेज हो सकता है तो try to go and try to use the library. Library में एक घंटा पढ़ा हुआ घर पे दो घंटे पढ़े होने के बराबर होता है। तो लाइब्रेरी जाओ, ट्राई टू कॉन्सेंट्रेट इट। अब लाइब्रेरी में करना क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो टाइम को एफिशिएंटली कैसे मैनेज किया जाए, COLLEGE में रह के क्या किया जाए और घर पे आके क्या किया जाए, ये मैं पूरा सिनारियो आप लोगों को समझाने वाला हूं, ठीक है। तो सेकंड पॉइंट मेरा ये था, फर्स्ट इनपुट मैंने दे दिया कि COLLEGE का काम आपको COLLEGE में ही रखना है, और सेकंड वाला मेरा इनपुट ये है कि try to use the library, ठीक है। तो लाइब्रेरी को मिस मत करना। अगर आपके सर मेरे पास तो लाइब्रेरी कार्ड ही नहीं है, भाई बनवा लो लाइब्रेरी कार्ड, लाइब्रेरी कार्ड बनवा लो, that is one of the advantage point that you people can have it, ठीक है। तो लाइब्रेरी जो है वो मेरा एक सेकेंड इनपुट है। अब मैं आपको थोड़ा सा ना एक एफिशिएंट वे में समझाता हूं कि बेसिकली ये कहना क्या चाहता है बाबा। देखो अगर मैं आप लोगों को एक सिंपल तरीके से बोलूं तो आप लोगों का नॉर्मल जो रूटीन होता है वो होता है नाइन टू फाइव वाला COLLEGE का टाइमिंग। जब आप नाइन टू फाइव वाले COLLEGE के टाइम में रहते हो तो उसके पहले एक छोटी सी चीज आती है कि COLLEGE पहुंचने के लिए या फिर ट्रैवलिंग के लिए, और उसके बाद में एक और इंपॉर्टेंट चीज ये आती है कि बेसिकली ट्रैवलिंग का, ठीक है। और यहां पर ये जो साइट सेवन टू नाइन वाला जो टाइम है मैं उसे ब्लॉक करके रख रहा हूं जहां पर आप गेट पढ़ते हो। अब आप ये जाते हैं और वो ट्रैवलिंग के बारे में बात करेंगे और ये वाला जो है वो ट्रैवलिंग के बारे में बात करेंगे, ठीक है। COLLEGE के लिए मैंने आपको ऑलरेडी दो इनपुट दे दिया कि COLLEGE का काम COLLEGE में रहने दो और दूसरा try to use the library, that is also important. अब मैं जाऊंगा और इस सिनेरियो पे बात करूंगा ट्रैवलिंग के लिए। मुझे ने बहुत सारे बच्चों ने बोला कि सर मेरा जो COLLEGE है वो एक, एक घंटे की दूरी पे है, दो घंटे की दूरी पे। देखो I would suggest कि अगर आप ड्राइव नहीं कर रहे हो, मैं इस पे स्ट्रेस करना चाहूंगा कि अगर आप ड्राइव नहीं कर रहे हो, if you are, uh, going by bus और if you are going by train और जो भी मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है आपका, तो आपके पास में अगर एक या डेढ़ घंटे यहां पर मिलते हैं तो I will give you a very important point over here कि भाई ये जो सात से नौ वाली जो आपकी क्लास होती है, इस क्लास के बाद में आपको कुछ दिया जाता है डीपीपी के पीडीएफ, इस क्लास के बाद में आपको दिया जाता है नोट्स के जो है वो पीडीएफ दिया जाता है। तो यहां पर आप लोगों को नोट्स का पीडीएफ मिल जाता है और यहां पर आपको मिल जाती है डीपीपी। अब इसको कैसे यूटिलाइज करना है वो मैं बता देता हूं। ये उन बच्चों के लिए है जिनको ट्रैवलिंग में इश्यूज हैं, जिनको ट्रैवलिंग में इश्यूज नहीं है, वो COLLEGE के बगल में रहते हैं, उनके लिए दूसरा इनपुट दूंगा।
अगर आपका यहां पर ट्रैवलिंग में इश्यू है तो मैं आपको यह बोलूंगा कि व्हाट यू विल डू, जो भी आपको नोट्स पढ़ाया जाता है आप अपने मोबाइल में वॉइस रिकॉर्डिंग करना शुरू कर लो, ठीक है। जितने भी पॉइंट्स हैं कि ठीक है सर बाबा सर ने ये बताया है, जो कुछ भी पीडीएफ पे लिखा है आप हार्डली 10 से 15 मिनट लगेगा, आप वो काम करो, वो जो पीडीएफ है उसको बस एक बार रीड कर लो, हार्डली 5 से 10 मिनट लगेगा। जब आप वो सारे पीडीएफ को रीड कर लोगे तो ये जो ट्रैवलिंग वाला इश्यूज है इसमें आप जो है वो वही पीडीएफ को हेडफोन लगा के, मेरा एक पहला सा एक छोटा सा पॉइंट है, you have to do this when when you have to do this जब आप ड्राइव नहीं कर रहे हो। If you are driving then I would suggest it. तो इसमें आप क्या कर सकते हो, वही वॉइस रिकॉर्डिंग जो है you can try to listen it and it will be very helpful. अब बचा जो दूसरा डीपीपी वाला पीडीएफ है, वो डीपीपी वाला PDF try to cover into this, मतलब COLLEGE में आपको जो है वो थोड़ा भी टाइम वेस्ट नहीं करना है, you can try to solve the DPPs into your college hours. अब कुछ बच्चे इस पे मुझसे नाराज हो जाएंगे कि सर मैं COLLEGE के टाइम पे आप तो ये गलत बात बता रहे हो। मैं बिल्कुल सही बात बता रहा हूं। देखो अगर मैं रियलिटी के बारे में बताऊं, मैं अगर सच्चाई के बारे में बताऊं तो COLLEGE में 1 से 1.5 घंटे ऐसे मिलते हैं आपको जिसमें आप इसका यूटिलाइजेशन कर सकते हो। अब आप बोलोगे कि सर मैं राह चलते पढ़ूं, नहीं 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 नहीं, नहीं, मैं बिल्कुल नहीं बोल रहा हूं राह चलते पढ़ने के लिए। मैं आपको यह बोल रहा हूं कि अगर आपको 1 घंटे का टाइम मिल रहा है और आपके पास 2 ऑप्शन है कि यार मैं COLLEGE के बगीचे में घूम लूं, ठीक है, हरियाली देख लूं, या दूसरा मेरा ऑप्शन ये है कि मैं कहीं पर लाइब्रेरी में बैठ के 1 घंटे में डीपीपी उड़ा दूं, या कहीं पर COLLEGE में बैठ के मैं जो है वो डीपीपी को उड़ा दूं। तो डीपीपी वाला काम जो है वो 9 टू 5 में कर सकते हो और नोट्स वाला जो है उसकी वॉइस रिकॉर्डिंग करके आप ये ट्रैवलिंग में कर सकते हो। अब जिन बच्चों को ट्रैवलिंग का इश्यू नहीं है उनके बारे में हम बात करते हैं। तो जो बच्चे ट्रैवलिंग नहीं करते हैं, ये जो 7 टू 9 वाला उन बच्चों के लिए था जो ट्रैवलिंग करते हैं, लेकिन जो बच्चे ट्रैवलिंग नहीं करते उनको रोज 3 घंटे अपने को देना है। 7 से 9 आपने पढ़ लिया, बाद में रिवीजन के लिए आधे घंटे ले लिए और डीपीपी के लिए आधे घंटे ले लिए, तो हर एक दिन आपको क्या हो रहा है, यहां पर 3 घंटे मिल जाएगा। तो ये उन बच्चों के लिए जो लोग ट्रैवलिंग नहीं करते हैं, और जो लोग ट्रैवलिंग करते हैं उनके लिए मैंने बेस्ट ऑप्शन बोल दिया है, that is nothing but voice recording. अब आपको क्या करना है, that also you have to go and that also you have to solve it, कि बेसिकली आपको you have to engage yourself in order to make the short notes and try to utilize the short notes. तो क्या करो, देखो शॉर्ट नोट्स के दो तरीके बताए मैंने आपको, वॉइस नोट्स करके you can you know try to enjoy into your travelling के टाइम पे आप उसको एंजॉय कर सकते हो, या तो आप वो 7 टू 9 के बाद में try to make the short notes, the compilation of the short notes. अब ये शॉर्ट नोट्स जब आपके पास बनती जाएंगी बनती जाएंगी बनती जाएंगी तो एक टाइम आएगा जिसको कहा जाता है सेमेस्टर एग्जामिनेशन। उस टाइम पे भी आप GATE को बिना टच किए, बिना प्रॉब्लम क्रिएट किए ये शॉर्ट नोट्स को थ्रू, ये शॉर्ट नोट्स के through you can try to revise as much as possible, ठीक है। So this is also very helpful point that you people can try to understand with the help of what, with the help of short notes. So this is very very important point, ठीक है। अब मैं थर्ड वाले इनपुट के ऊपर आना चाहता हूं, और वो थर्ड वाला इनपुट ये है कि try to make the GATE buddies into your college. आपसे नहीं होगा, इन द सेंस कुछ बच्चे कहते हैं भाई तुझसे नहीं होगा, भाई तुझसे नहीं होगा। आप खुद कहते हो, कभी-कभी कुछ सेल्फ डाउट आ जाता है कि सर मैं COLLEGE में रहता हूं, that is a different scenario, घर आने के बाद में आप लोगों से पढ़ते हैं, that is a different scenario, sir ये पॉसिबल होगा या नहीं होगा? अरे ये टोटली पॉसिबल होगा यार। ट्राई टू मेक, एक और एडवांटेज पॉइंट मैं बता रहा हूं जिसको कहा जाता है गेट बडीज। गेट बडीज क्या होते हैं? COLLEGE में ऐसे लोगों को चूज करो जो गेट का एग्जामिनेशन दे रहे हैं। जब वो गेट का एग्जामिनेशन दे रहे हैं, try to maintain a one point कि भाई रोज अपने को चार से पांच एक घंटे का टाइम मिलता है और ये एक घंटे में हम लोग मिलके गेट का डिस्कशन करेंगे। See it does not important कि वो मैकेनिकल का हो, सिविल का हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप सबको बुलाओ और एक कमरे में या फिर लाइब्रेरी में वहां पर आके बोलो कि भाई एक घंटा हमको पढ़ना ही पढ़ना है। देखो आप रोज मोटिवेट नहीं रह सकते हो, कोई भी रोज मोटिवेट नहीं रह सकता है। तो जब आप रोज मोटिवेट नहीं रह सकते तो उसके लिए एक ही दवा काम आती है जिसे कहा जाता है डिसिप्लिन। किसी को भी रोज मोटिवेशन नहीं हो सकता। We are not God, we all are human beings and we can not be motivated all the time. That is why we are having one proper medicine for that and that is called as a discipline. अगर आप एक दिन डिसिप्लिन मेंटेन कर रहे हो, दूसरे दिन डिसिप्लिन मेंटेन कर रहे हो, then what will happen? Every day you will be having a routine. So discipline creates the characters. Discipline always creates the characters, then characters will create your future. If you'll be having a good character of this thing, characteristic of these things, you will be having a great future. So always try to maintain the discipline. तो ये डिसिप्लिन क्या करना है, किसके लिए करना है? रोज लाइब्रेरी जाना है। ये डिसिप्लिन किसके लिए करना है? गेट बडीज बनाना है, ठीक है। तो आई होप आपको ये दो तीन चीजें पॉइंट क्लियर हो गई कि COLLEGE में रह के करना क्या है। COLLEGE में रह के COLLEGE का काम COLLEGE में खत्म करो, डिले मत करो। एक इंजीनियरिंग ब्लड है, वो इतना इंजीनियरिंग ब्लड मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि बेसिकली इंजीनियरिंग ब्लड करने का मतलब क्या होता है। इंजीनियरिंग ब्लड एक ऐसी चीज है कि जो हम अपने काम को डिले करते हैं, लेकिन वही इंजीनियरिंग ब्लड ये भी है कि कम से कम समय में भी हम चीजों को कंप्लीट करने की कोशिश करते हैं। मतलब एक सिंपल सा बात है, असाइनमेंट दूंगा, असाइनमेंट दूंगा, असाइनमेंट दूंगा, ये इंजीनियरिंग ब्लड है, दूंगा दूंगा असाइनमेंट दूंगा, लेकिन दो दिन के अंदर अगर असाइनमेंट चाहिए और सौ पेज का असाइनमेंट है, पांच लोगों को खड़ा करते हो, पांच चॉकलेट देते हो, दस दस पेज दे देते हो, लिख लो, आधे घंटे के अंदर भी कंप्लीट करते हो, ये इंजीनियरिंग ब्लड है। तो basically what I am trying to tell you, is it possible? Yes, it is totally possible. Is it possible third year में गेट देना? अरे गेट ने खुद अलाउ किया है तो it is totally possible, but manage तो आपको करना है।
You have to manage it. Sir मेरे को बहुत दिक्कत होती है। क्या दिक्कत होती है? Just let me know that what is your problem, I will give you the solution. ये एक सीरीज ही है जहां पर बाबा का ज्ञान, बाबा का ज्ञान का मतलब क्या है? For the past 15 years, whatever the inputs that I have given and that has given the result, I filter it out all the things and then I give it to you. मेरा एक स्टूडेंट था, उसका नाम है Aditya Jain, and he got AIR 60, passed out from IIT Bombay, now working in, uh, Amazon. ठीक है, आदित्य जैन एक बार आता है मुझसे और वो कहता है कि सर मेरा COLLEGE है, मैं COLLEGE में जाता हूं and I am not getting a time, then what what shall I do? तो मैंने बोला तुम्हारा पढ़ के हो गया? बोलता हाँ हो गया सर, रिवीजन के लिए टाइम नहीं मिल रहा है और फिर हमारे गेट एग्जामिनेशन के लिए टाइम नहीं मिल रहा है, I am not getting a time anything. मैंने उसको बोला एक काम कर, गेट का पीवाईक्यू पीछे बैठ के सॉल्व किया कर। And you won't believe that is nothing but one of the turning point that that person got. वो उसकी लाइफ का एक टर्निंग पॉइंट है। कभी कभी कॉल करता है वो मुझे और वो मुझे बताता है कि sir that was nothing but the turning point what you just told. So भाई COLLEGE की भी हेल्प लेनी बहुत जरूरी है, COLLEGE में भी गेट पढ़ना बहुत जरूरी है। अब कुछ लोग ऑफेंडेड हो जाएंगे, कुछ लोग फिर मुझे बोलेंगे कि बाबा आप ये गलत बोल रहे हो कि भाई COLLEGE में बैठ के COLLEGE का काम करना चाहिए। मैं आपको एक बात बोलूं, देखो गलत बोलने के लिए तो सब आ जाएंगे, मुझे गलत बोलेंगे कि बाबा आप गलत बोल रहे हो, लेकिन मैं आपको सिंपल सी एक बात बताता हूं और सिंपल सा एक सॉल्यूशन है। जब आप अपना काम सही से नहीं कर पाओगे तो आप मुझे मत बोलो कि मैं गलत बोल रहा हूं। एम आई राइट? आप अपना काम सही से नहीं कर, अगर आप COLLEGE का काम COLLEGE में यूटिलाइजेशन कर लोगे तो ये प्रॉब्लम ही नहीं होती। बाबा को ये सेशन ही नहीं लेके आना पड़ता। बाबा को सेशन इसलिए लेके आना पड़ रहा है क्योंकि आप अपना काम नहीं कर रहे हो और मुझे पॉइंट आउट कर रहे हो कि COLLEGE के काम में आप कैसे गेट वाला ये इन्वॉल्व कर रहे हो। So what I am trying to tell you is basically COLLEGE का काम COLLEGE में ही खत्म करो। अब दूसरा एक पॉइंट ये आता है कि सर क्या ये पॉसिबल है? Yes, it is totally possible. It is totally possible that I will try to tell you कि हर एक चीज पॉसिबल है। और इंजीनियरिंग ब्लड के ऊपर मैं अगर एक और पॉइंट यहां पर डिस्कशन करना चाहूंगा और वो ये चीज है कि भाई इंजीनियरिंग ब्लड एक ऐसी चीज है जो हमें ये बताती है कि लास्ट डेज में कैसे प्रिपरेशन करना होता है। फर्स्ट बेंच पे बैठा हुआ बच्चे का पेन का movement, you can try to see कि भाई वो कौन सा ग्राफ ड्रॉ कर रहा है, वो कौन सा नेटवर्क का डायग्राम ड्रॉ करना है, वो इंजीनियरिंग ब्लड है। बेंच पे लिखा हुआ, तुम्हारा कॉपी किया हुआ, पेंसिल से लिखा हुआ, फैकल्टी वहां पर आके खड़ा होता है, उसे नहीं दिखता है, but you can see it. मतलब माइक्रोस्कोप लगा दूं तो भी ना दिखे, लेकिन तुमको दिखता है, वो होता है engineering blood. So is it totally possible? Yes, it is totally possible to crack into third year along with the GATE, you know, along into your COLLEGE examination और with the help of COLLEGE.
अब सबसे बड़ा इशू यहां पर यह आता है कि सेमेस्टर एग्जामिनेशन अगर आ गया तो क्या करना चाहिए। देखो, अगर सेमेस्टर एग्जामिनेशन आपका आ गया है तो सेकेंड ईयर वालों के लिए अलग इनपुट है, थर्ड ईयर वालों के लिए अलग इनपुट है। अगर आप सेकेंड ईयर में हो और मैं अगर बोलूंगा, अगर आपको मैं इनपुट देना चाहूंगा तो मैं एक सिंपल सा इनपुट ये देना चाहूंगा कि अगर आप सेकेंड ईयर में हो, सेमेस्टर एग्जामिनेशन आ रहा है, तो गेट की प्रिपरेशन को ब्रेक मत करो, ठीक है। आप घर आओ, दो घंटे की वीडियोस देखो, लेकिन डीपीपी और रिवीजन को साइड में कर दो, वो हम करेंगे बाद में, लेकिन कॉन्सेप्चुअल ब्रेक नहीं होना चाहिए if you are into the second year. अब थर्ड ईयर वालों के लिए इनपुट, ठीक है, थर्ड ईयर वालों के लिए इनपुट बेसिकली ये है कि you can stop it for some particular time, ठीक है, क्योंकि तुम्हारी प्लेसमेंट्स भी आएंगी and you will be having a large amount of things. तो थर्ड ईयर वाले you people can try to stop it for ten to fifteen days, okay, and you can try to cover it up. अच्छा, थर्ड ईयर वाले को क्यों मैं स्टॉप करवा रहा हूं, सेकंड ईयर वाले को क्यों नहीं स्टॉप करवा रहा हूं? क्योंकि सेकंड ईयर वालों के पास प्लेंटी ऑफ टाइम होता है और थर्ड ईयर में आते आते आपके जो सब्जेक्ट्स होते हैं वो ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके होते हैं। मतलब गेट का जो पैटर्न है कि फर्स्ट ईयर से मैच करवा देता है, सेकंड ईयर से मैच करवा देता है, थर्ड ईयर से मैच करवा देता है, फोर्थ ईयर से मैच करवा देता है। अगर मैं बारह सब्जेक्ट ऑन एन एवरेज भी डिसाइड करूं तो सेकंड ईयर में चार मैच हो गए, थर्ड ईयर में चार मैच हो गए, तो थर्ड ईयर वाला जो बंदा है वो सेकंड ईयर के ऑलरेडी चार सब्जेक्ट्स पढ़ के बैठा है, उसको ऑलरेडी डिस्कशन भी है, उसको ऑलरेडी आइडिया भी है, वो गेट भी पढ़ रहा है और वो जो है वो सेकंड ईयर में ऑलरेडी पढ़ के भी आया। तो थर्ड ईयर वाला जो बंदा है that person can stop it for ten to twelve days. एक महीने का एग्जामिनेशन है, कभी कभी यूनिवर्सिटीज में होता है कि एक महीने का स्ट्रेच कर देते हैं, तो for that you can continue. But अगर दस दिन का ऐसे डेडिकेशन सैचुरेटेड दस दिन का है, बारह दिन का है, you can stop it for the some amount of time. ये थर्ड ईयर वालों के लिए, ठीक है। सेम फोर्थ ईयर वालों भी अप्लाई कर सकते हो। But if you are into the second year, you continue with the videos and but do not go for practice session, do not go for revision. जैसे ही आपका एग्जामिनेशन खत्म होता है, once the examination gets over, you know, take a break for one और टू डेज, और उसके बाद में एक एक्साइटमेंट आती है गेट का फिर से पढ़ने के लिए, ठीक है। तो at that point of time you can try to do it. Second year वाले क्या करेंगे, you have to watch the video for GATE preparation, मतलब आप जो भी पढ़ रहे हो पर प्रैक्टिस और जो डीपीपीज हैं you can delay it for some amount of time. Third year वाले you can completely stop it because you have already studied कि तीन से चार सब्जेक्ट्स हो चुके हैं, तो आप सेकेंड ईयर वाले के मुकाबले ज्यादा कवर कर सकते हो, ज्यादा अच्छे से कवर कर सकते हो, ठीक है। तो थर्ड ईयर वाले you can stop it for some time and then you can try to have a new excitement and you can try to solve it by having large amount of energy. So that is nothing but with respect to what? That is nothing but with respect to second and third year जब आपका सेमेस्टर एग्जामिनेशन आता है। I hope this has been clear to each and every person who are watching this video कि भाई सेकेंड ईयर में होते हैं तो क्या होता है और थर्ड ईयर में होते हैं तो बेसिकली क्या होता है। तो मैंने आपको सारा चीज क्लियर कर दिया है कि आपको COLLEGE में रह के क्या करना है और आपको COLLEGE के बाद में क्या करना है। तो मैंने I have clear each and everything कि भाई जो COLLEGE का जो एग्जामिनेशन, मतलब COLLEGE की जो टाइमिंग है नाइन टू फाइव वाली, that you have to do it.
अच्छा, अब कुछ बच्चों को ये प्रॉब्लम होती है कि सर मैं जो COLLEGE का असाइनमेंट मुझे इतना ज़्यादा मिल रहा है कि वो मैं घर आने पे भी कंप्लीट नहीं कर पा रहा हूँ, और फिर गेट भी पढ़ रहा हूँ, और फिर प्रैक्टिस भी कर रहा हूँ, और फिर रिवीजन भी कर रहा हूँ, ठीक है। तो देखो at that point of time what you will do, जैसे ही अगर आपकी नींद कंप्लीट नहीं हो रही है, what you will do, try to रात में छह से साढ़े छह घंटे को, अ, सोने की कोशिश किया करो, और COLLEGE से आने के बाद में take a nap of twenty minutes और ट्वेंटी फाइव मिनट्स। ये बहुत ही हेल्पफुल तरीका है अपने आप को रेजुनोवेट करने का, ठीक है। तो छह से साढ़े छह घंटे आप रात में सो, ठीक है। उसके बाद में COLLEGE से आने के बाद में एक बीस से पच्चीस मिनट का नैप लो, उठो, सात से नौ की क्लास करो और फिर अपनी सारी चीजों को जो है वो कंटिन्यू करो। So that is nothing but this thing. अच्छा, फोर्थ ईयर वाले या जिनका सिलेबस कंप्लीट हो चुका है, जो ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, तो आप गेट का जो टाइमिंग है, मतलब COLLEGE की जो टाइमिंग है, उसको यूटिलाइज कर सकते हो गेट के पीवाईक्यू को सॉल्व करने के लिए। That is nothing but one of the important point that you people can have it. अच्छा, फर्स्ट ईयर वाले भी बच्चे मुझे पूछते हैं कि सर क्या हम COLLEGE से शुरू कर सकते हैं? बिल्कुल शुरू कर सकते हैं। देखो, गेट एक ऐसा बैलेंस एग्जामिनेशन है जो ये कहना चाहता है कि अगर आप गेट पढ़ोगे तो आपकी जो अलग-अलग तरीके का या अलग-अलग वेज में जितने भी एग्जामिनेशंस होते हैं वो ऑलरेडी कहीं ना कहीं पर ये मैच हो जाते हैं। अब जैसे कि अगर आप गेट पढ़ोगे तो कहीं ना कहीं पर ये प्लेसमेंट्स के लिए हेल्प करता है। तो मैं ऐसा नहीं है कि सर आप तो बोल रहे हो कि सर मेरा प्लेसमेंट भी है, मैं COLLEGE में जाता हूं और COLLEGE में प्लेसमेंट के लिए तैयारी करता हूं। तो ये मैं फर्स्ट और सेकेंड ईयर वालों के लिए, बच्चों के लिए बता रहा हूं कि you can start the preparation, the GATE will be helping into the placements. मतलब वो कहीं ना कहीं पे आपको प्रोग्रामिंग में प्लेसमेंट्स के बारे में पूछा जाता है, एप्टीट्यूड के बारे में पूछा जाता है, ठीक है, आपको एसक्यूएल क्वेरीज के बारे में पूछा जाता है, स्क्रिप्टिंग के बारे में पूछा जाता है, तो वो कहीं ना कहीं पर हेल्प करेगा। So is it totally possible? Yes, it is totally possible. ठीक है, अगर आप लोगों को कोई और इश्यू होगा तो कमेंट में लिख देना, अब मैं आपको वो सारे आंसर्स कर दूंगा। तो अगर मैं ओवरऑल पूरे क्वेश्चंस को समराइज करूं तो मैं समराइज यही कर सकता हूं कि COLLEGE के टाइमिंग को हम कैसे यूटिलाइज करें। Just forget about this PPT, just try to understand this point कि भाई COLLEGE के साथ में क्या कर सकते हैं, ठीक है। तो COLLEGE के साथ में मैंने आपको तीन पॉइंट दिए, उन तीन पॉइंट को try to understand that point, ठीक है। नोट्स रिवीजन करने हैं आपको, टाइम मिला तो क्वेश्चन सॉल्व कर लो, गेट बडीज बना लो, लाइब्रेरी वाला जो है वो पॉइंट याद रखना, और COLLEGE का काम COLLEGE में ही रहने दो। अगर ये दोनों चीजों को पैरेलल लेके चलोगे then hundred percent you people can try to do it. Travelling का इशू है, उसका भी मैंने आपको सॉल्यूशन बता दिया। नींद नहीं हो रही है, उसका भी मैंने आपको सॉल्यूशन बता दिया। And if you are having any more concern you can try to write it down on this thing. तो मैं वही कह रहा हूं कि if we can go and if we can try to find it out कि क्या ये टोटली पॉसिबल है, yes it is totally possible to complete the whole thing at college level. मतलब COLLEGE और ये पैरेलली कर सकते हैं। मैंने जैसा आपको बताया कि we are having this engineering blood and we can do it, maintain the consistency. अब ठीक है, आप बोलो सर आप मोटिवेट करना चाहते हो, मैंने पहले ही शुरू में आपको वही चीज बोली कि मैं मोटिवेट नहीं करना चाहता, मैं सिर्फ और सिर्फ एक ही पॉइंट बोलना चाहता हूं कि डिसिप्लिन लाओ। अच्छा, एक चीज और यहां पर मैं इंक्लूड करना चाहूंगा और वो बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है आप लोगों को लगता होगा कि जब मैं COLLEGE जा रहा हूं, ठीक है, जब मैं COLLEGE जा रहा हूं तो COLLEGE में मैं ये देख रहा हूं कि the other people they are enjoying their life, they are just studying for 1 hour, they are just studying for 2 hours and then they try to enjoy their life कि बेसिकली सर उनकी दुनिया अलग है। ठीक है, उन्होंने GATE नहीं चूज किया, आपने GATE चूज किया है। अगर एक किसी में एक व्यक्ति के बारे में बात करूं, फॉर एग्जाम्पल एक बॉडी बिल्डर है, ठीक है, तो बॉडी बिल्डर रोज जब जिम जा रहा है, रोज जब 2 घंटे जा रहा है, जब रोज 2-3 घंटे जा रहा है, जब वो बॉडी बिल्डर वहां पे 2 से 3 घंटे जो है वो अपने आप को मॉडिफाई करने की कोशिश करता है, जब वो बाहर आता है तो वो देखता है कि जो लोग जंक फूड खा रहे हैं वो क्या सोचता होगा, वो यही सोचता है कि one day this whole things मुझे रिवॉर्ड देगा। जब आप COLLEGE में जाते हो और उस टाइम पे if some people are having a different life, let it be, but you try to think this point कि इस जो चीज है जो मैं अभी कर रहा हूं, this things will be rewarding one day. So 100% इसी डेडिकेशन के साथ में लगे रहिए, 100% ये आपका हो जाएगा, इसे छोड़ना नहीं है। आप कंसिस्टेंसी को मेंटेन करिए, आप डिसिप्लिन को बस मेंटेन करते जाइए, जो कुछ भी है, मतलब आपका एक 5 या 10 मिनट भी वेस्ट नहीं होना चाहिए। मतलब सो के जब आप उठ गए, you know usually ideal time में बोलूं तो 7 घंटे की अगर नींद हो गई, उसके बाद में जितने भी टाइम मिलते हैं ट्राई टू यूटिलाइज इट। और मैं ना 100 की एक सीधी बात बोलूंगा कि अगर आप नहीं करोगे, ठीक है, अगर आप नहीं करोगे तो आप 100 लोगों से पूछोगे कि मेरे को क्या करना चाहिए, मेरे को ये करना चाहिए, मेरे को वो करना चाहिए, सर मेरे को ये नहीं आ रहा है, सर COLLEGE का एग्जामिनेशन नहीं हो पा रहा है, सर सेमेस्टर आ रहा है, ये नहीं आ रहा है, वो नहीं आ रहा है। मैं आपको सीधी सी बात करूं, आप एक दिन फॉलो करो, आप अपना 5 मिनट मत गवाओ, दूसरे दिन ना आपका ये वाला दिन आपको बताएगा कि कल क्या करना है। अब 2 दिन हो गया, अब ये 2 दिन बताएगा कि थर्ड डे क्या करना है, अब ये 3 दिन बताएगा कि चौथे दिन क्या करना है। अगर हम नहीं करेंगे तो हम 100 लोगों को पूछेंगे, और अगर हम करेंगे तो हम किसी को नहीं पूछेंगे। ये बताएगा आपको, ये बताएगा आपको कि आपको इस तरीके से करना है। So if you will not do it then we will ask to n number of people and we won't be getting a satisfaction. लेकिन if you will be doing it, you will be getting a satisfaction which will be given by your heart. So yes, it is totally possible, yes it is totally possible that you can try to do it. अच्छा, एक चीज यहां पर यह भी है कि try to take the toppers notebook help, ठीक है, दोस्ती कर लो। सर ये तो बड़ा आपने अजीब सा अटपटा सा बात बोल लिया है, मेरी टॉपर से बनती नहीं है। दोस्ती करने में क्या है, दोस्ती कर लो भाई, बुक दे दे, जो भी है। अब मैं इसको इवैल्यूएट करूंगा, then you will be trying to say that कि सर आप, आप हमें कॉपी करवा रहे हो, करवा रहे हो, but what I am trying to tell you कि efficiently try to go with the help of efficient manner कि ठीक है भाई मेरा काम निकल रहा है, कॉपी दे, ए ले, कॉपी किया, ठीक है, एग्जैक्टली कॉपी नहीं करना है, but what I am trying to tell you कि फोकस कहीं ना कहीं पर गेट एग्जामिनेशंस में होना चाहिए, ठीक है। <coughs> सॉरी, तो try to use that particular thing, try to maintain a friends which can help you in your internal examination. Sir ये मेरे को समझ में नहीं आया, आप एक फैकल्टी हो और आप ये कह रहे हो। भाई एक प्रॉब्लम है ना, सोल्यूशन दे रहा हूं मैं। प्रॉब्लम क्या है? गेट का टाइम मैनेज नहीं हो रहा है, कर लो। क्या करना चाहिए? दोस्ती कर लो। किससे करना चाहिए? टॉपर से दोस्ती कर लो। ऐसे लोगों को बनाओ जो आप असाइनमेंट लिखवा सको। क्योंकि होगा क्या मालूम है, जब आप गेट दोगे, ठीक है, जिस दिन आपने ये डिसाइड किया कि आपको गेट देना है, उस दिन भगवान जो है वो एक रैंक दे देता है कि ए ले बेटा, ए ले तेरा ये रैंक है, rank number A I R 10। अब वो बोलेगा कि एक मिनट भी वेस्ट मत करना, वो बोलेगा पांच मिनट भी वेस्ट मत करना, दस मिनट भी वेस्ट मत करना। और फिर क्या कर रहा है, यहां पर राम जो है वो घूम रहा है, यहां पर श्याम जो है वो घूम रहा है। तो भगवान भी देखेगा, बोलेगा यार ये तो टाइम पास कर रहा है, एक काम करो, व्हाट आई विल डू, ये तो, ये तो नहीं पढ़ रहा है, वो देखो सीता पढ़ रही है, एक काम करो देखो गीता पढ़ रही है, एक काम करो ये जो श्याम वाला रैंक है ये उठा के गीता को दे दो। So what I am trying to tell you, the day you have decided that the you want to give a GATE examination, at that point of time the God has given a rank to you, the God has given an assignment of rank to you, and if you will be wasting your time, if you will not be doing it, then karma will take this rank and will be given to other person who is studying more than you. ठीक है, so that is also the one thing that you people can try to go and that you people can try to understand. तो टाइमिंग एफिशिएंटली मैनेज करना, it is totally totally possible, ठीक है, and that is also very very important. मतलब जितने भी आपके क्वेश्चंस की प्रैक्टिस होती है, टेस्ट सीरीज वाले क्वेश्चंस होते हैं, वो आप COLLEGE के टाइम में दो। मतलब COLLEGE के टाइम में आप वो चीज वीडियोस को छोड़ के try to go for preparation, जहां पे आप पेन और पेपर यूज कर सकते हो। लास्ट बेंच पे बैठो, मस्त गेट का क्वेश्चन सॉल्व करना है, लास्ट बेंच पे बैठो, मोबाइल यूज कर सकते हो तो ठीक है, नहीं यूज कर सकते तो हार्ड कॉपी लेके जाओ, बैठ के क्वेश्चन को सॉल्व करो। गेट बडीज बना लो, वो हेल्प कर देंगे आपका, खाना वाना भी आपके लिए लेके आएंगे, and that is also going to be totally possible, ठीक है। तो जो क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं, रिवीजन के लिए अगर टाइम नहीं मिल रहा है तो ऑडियो चला लो, जैसा मैंने आपको बताया, आप एक बार पढ़ लो। अगर ट्रैवल भी कर रहे हो तो सोचते जाओ कि कल सर ने क्या पढ़ाया था, ये थ्योरम कैसे होगा, ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा। इंगेज करके रखो अपने आप को, कंसिस्टेंसी मेंटेन कर लो, it is totally going to be a possible, 100% it is going to be possible. So in that manner we can go and we can try to do it, ठीक है। तो जितने भी प्रैक्टिस वाली चीजें होती हैं that you can try to go and you can try to write in your in your, जब भी COLLEGE का टाइम मिले आप उसको कर लो। तो पॉसिबल है, टोटली पॉसिबल है। बहुत सारे इन बच्चे इनपुट लिए, बहुत सारे बच्चे इनपुट लिए। क्या उन्हें ये रिजल्ट आया है? मैं वही सारे पॉइंट्स जिन बच्चों के रिजल्ट आया है वही फिल्टर आउट करके ये सेशन लेने से पहले मैंने सारे बच्चों को बोला जो जो आके मुझे पूछे थे, पर्सनली मैंने उन्हें कॉल किया and tell me what are the points. उन्होंने बोला सर आप ये जाके बता दो, और वही चीज मैं आपको बता रहा हूं। कुछ चीजें मेरी जो बोली हुई आपको अच्छी लगेंगी, कुछ चीजें जो होगा वो बोलोगे सर ये टोटली पॉसिबल नहीं है, ये बहुत आइडियल कंडीशन है। मैंने सारे पॉइंट्स बोले हैं, मुझे सारे बच्चे कवर करने हैं। कुछ बच्चों को कुछ अच्छा लगा होगा, कुछ बच्चों को कुछ अच्छा लगा होगा, but believe me this all are the points which has been given by the ranker and which has been implemented all over the India and they are having right now, they are having a very good future. ठीक है, तो मैं बहुत बड़ा सेशन नहीं लूंगा, तो on the basis of that I will be stopping my session on this particular time. तो आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। सिर्फ मेरा एक छोटा सा यही कंसर्न था कि COLLEGE की टाइमिंग को आप कैसे मैनेज करो। पॉसिबल है, बिल्कुल भी पॉसिबल है, टोटली पॉसिबल। ठीक है, तो on this note I will be stopping here and yes, thank you so much for joining this session. आपको और भी सेशंस आते रहेंगे बाबा का ज्ञान के नाम पे। चलो बाय बाय, थैंक यू।